नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना YouTube channel study today with Biplab में। देखिए, एग्जाम देने से पहले आप लोगों को ये तीन चैप्टर्स पढ़ के जाना है। हिस्ट्री से आप लोगों को पढ़ना है भूमंडलीकृत विश्व का बनना, जियोग्राफी से आप लोगों को पढ़ना है कृषि और सिविक्स से पढ़ना है Loktantra aur Vibhidhata. ये तीन चैप्टर्स आप लोगों को एग्जाम देने से पहले पढ़ के जाना है। और इससे पहले की वीडियो में हम लोग भूमंडलीकृत विश्व का बनना ये देख चुके हैं, कृषि चैप्टर भी देख चुके हैं। कृषि चैप्टर में आप लोगों को ऑब्जेक्टिव भी मिल जाएगा, साथ ही साथ सब्जेक्टिव भी मिल जाएगा। दोनों वीडियोज़ के लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हिस्ट्री से भूमंडलीकृत विश्व का बनना और जियोग्राफी से कृषि। तो आज की इस वीडियो में हम Loktantra aur Vibhidhata इस चैप्टर से जितने भी वीवीआई ऑब्जेक्टिव बनता है सारे के सारे ऑब्जेक्टिव को कवर करेंगे। आप लोग बस वीडियो को लास्ट तक देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि जहां सामाजिक अंतर एक दूसरे से डैश वहां सामाजिक विभाजन होता है। जहां सामाजिक अंतर एक दूसरे से डैश वहां सामाजिक विभाजन होता है। टकराते हैं, मिल जाते हैं, दूर रहते हैं या सहमत होते हैं। तो इनमें से सही उत्तर हो जाएगा टकराते हैं। जहां सामाजिक अंतर एक दूसरे से टकराते हैं वहां सामाजिक विभाजन होता है। नेक्स्ट है कि सत्रहवीं सदी से लेकर उन्नीसवीं सदी की शुरुआत तक अमेरिका में गुलाम बनाकर लाए गए अफ्रीकी लोगों के वंशजों को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है एफ्रो अमेरिकन, औषध अमेरिकी, ऑप्शन सी में है दोनों, ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर दोनों हो जाएगा, एफ्रो अमेरिकन और औसत अमेरिकी। तो ये दोनों हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है कि अमेरिका में उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ अड़सठ तक कौन सा आंदोलन चला था? तो वहाँ पर जो है नागरिक अधिकार आंदोलन चला था, ठीक है। उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ अड़सठ तक कौन सा आंदोलन चला था? नागरिक अधिकार आंदोलन चला था। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है कि अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन उन्नीस सौ चौवन से अड़सठ किसके नेतृत्व में हुआ था? तो ये मार्टिन लूथर के नेतृत्व में हुआ था, ठीक है, मार्टिन लूथर किंग जूनियर, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि किस आंदोलन में नस्ल के आधार पर भेदभाव करने वाले कानूनों और व्यवहार को समाप्त करने की मांग उठाई गई? सर्व समाज आंदोलन, धर्म सुधार आंदोलन, नागरिक अधिकार आंदोलन या प्रोटेस्टेंट आंदोलन। तो इनमें से सही उत्तर हो जाएगा नागरिक अधिकार आंदोलन जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि अमेरिका में नस्लवाद के विरुद्ध हुए आंदोलन में कौन सा आंदोलन उग्र और हिंसक था? तो इनमें से सही उत्तर हो जाएगा औसत शक्ति आंदोलन, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि उन्नीस सौ अड़सठ में हुए मैक्सिको ओलंपिक के दो सौ मीटर की दौड़ में कौन एफ्रो अमेरिकी धावक था जिसने रंगभेद के प्रति दुनिया का ध्यान आकर्षित किया? उन्नीस सौ अड़सठ में हुए मैक्सिको ओलंपिक के दो सौ मीटर की दौड़ में कौन एफ्रो अमेरिकी धावक था जिसने रंगभेद के प्रति दुनिया का ध्यान आकर्षित किया था? तो यहाँ पर जो है टॉमी स्मिथ और जॉन कॉलेज कार्लोस, ठीक है, स्वर्ण पदक और एक कांस्य पदक। ठीक है, टॉमी स्मिथ को स्वर्ण पदक मिला था और जॉन कार्लोस को कांस्य पदक मिला था। तो इनमें से सही उत्तर कौन हो जाएगा? दोनों हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन सही उत्तर होगा, दोनों। नेक्स्ट है कि श्रीलंका में सामाजिक विभाजन आधारों पर दिखाई देता है। श्रीलंका में सामाजिक विभाजन आधारों पर क्या दिखाई देता है? तो भाषा और क्षेत्र दोनों हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन। सामाजिक विभाजन अधिकांशतः किस पर आधारित होता है? जन्म, गोत्र, राष्ट्रीयता या धन? तो ये जन्म आधारित होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर होगा। सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और डिस्क्रिप्शन में आपको दोनों वीडियोस के लिंक मिल जाएगा। इससे पहले के दोनों वीडियोस के लिंक आपको मिल जाएगा, दोनों वीडियोस को देख लीजिएगा। ठीक है, एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सामाजिक विभाजन अधिकांशतः किस पर आधारित था? जन्म आधारित। हर सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप है। हर सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप डैश तो नहीं लेती है। हर सामाजिक विभिन्नता सामाजिक विभाजन का रूप नहीं लेती है, ये आपका सही उत्तर होगा। जब एक सम, एक तरह का सामाजिक अंतर अन्य अंतरों से ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है तो कौन सी स्थिति पैदा हो जाती है? सामाजिक समरूपता, राजनीतिक दल, सामाजिक विभाजन या सामाजिक समूह। तो इनमें से सही उत्तर हो जाएगा सामाजिक विभाजन हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है कि किस समाज में सामुदायिक, सांस्कृतिक या जातीय विभिन्नताएं ज़्यादा गहरी नहीं होती? समरूप समाज, कल्याणकारी समाज, सामुदायिक समाज या ग्रामीण समाज में। तो सही उत्तर कौन सा होगा? समरूप समाज हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक। ऑप्शन नंबर एक सही उत्तर हो जाएगा समरूप समाज। समरूप समाज किस, किस देश में है? समरूप समाज किस देश में है? ऑप्शन है यहाँ पर जर्मनी, स्वीडन, दोनों, नीदरलैंड। तो ये दोनों हो जाएगा, जर्मनी और स्वीडन दोनों में। उत्तरी आयरलैंड और नीदरलैंड में किस धर्म की बहुलता है? यहूदी, ईसाई, इस्लाम या नास्तिक? तो ईसाई हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो सही उत्तर होगा। उत्तरी आयरलैंड में किस समुदाय के लोग गरीब हैं और उनसे भेदभाव होता है? उत्तरी आयरलैंड में किस समुदाय के लोग गरीब हैं और उनसे भेदभाव होता है? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा कैथोलिक हो जाएगा, कैथोलिक, ऑप्शन नंबर तीन। निम्नलिखित में किस देश को धार्मिक और जातीय पहचान के आधार पर विखंडन का सामना करना पड़ा? बेल्जियम, जर्मनी, यूगोस्लाविया या नीदरलैंड? तो सही उत्तर कौन सा होगा? यूगोस्लाविया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन। लास्ट क्वेश्चन है कि सामाजिक विभाजन, सामाजिक विभाजनों की राजनीति के परिणाम, परिणाम तय करने वाला कारक क्या है? लोगों में अपनी पहचान के प्रति आग्रह की भावना, किसी समुदाय की मांगों को राजनीतिक दल कैसे उठा रहे हैं, सरकार का किसी समुदाय की मांगों के प्रति रुख। तो इनमें सभी सो है, जो है सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। तो ये था class 10 के लिए social science से कुछ वीवीआई ऑब्जेक्टिव का सोल्यूशन। वीडियो को अगर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कीजिए और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल में जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.